Friends welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे MPPEB Sub Engineer के लिए संविधान के सभी अनुच्छेद के बारे में। इसमें हम जानेंगे कौन कौन से अनुच्छेद होते हैं और अनुच्छेद कौन कौन से अनुच्छेद में क्या क्या होता है, इसके बारे में हम इसमें जानेंगे। सो सबसे पहले अनुच्छेद एक के अंतर्गत आता है संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद टू में अंतर्गत आता है नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना के लिए होता है। अनुच्छेद तीन के तहत क्या होता है, राज्य का निर्माण तथा सीमाओं या नामों से परिवर्तन, नामों में परिवर्तन होता है अनुच्छेद थ्री के तहत। अनुच्छेद चार के तहत पहली अनुसूचित व चौथी अनुसूची के संशोधन तथा दो और तीन के अधीन बनाई गई विधियाँ होती हैं। अनुच्छेद पाँच के तहत होता है संविधान के अनुच्छेद पाँच के तहत संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता। अनुच्छेद छह के तहत भारत आने वाले व्यक्तियों को नागरिकता प्रदान की जाती है। संविधान में अनुच्छेद सात के तहत होता है पाकिस्तान जाने वालों को नागरिकता। अनुच्छेद आठ के तहत भारत के बाहर रहने वाले व्यक्तियों का नागरिकता। अनुच्छेद नौ के तहत विदेशी राज्य की नागरिकता लेने पर नागरिकता का ना होना। अनुच्छेद दस के तहत होता है नागरिकता के अधिकारों का बना रहना। अनुच्छेद ग्यारह के तहत होता है संसद द्वारा नागरिकता के लिए कानून का विनिमय। अनुच्छेद बारह के तहत राज्य की परिभाषा। अनुच्छेद तेरह के तहत आता है मूल अधिकारों को असंगत या अल्पीकरण करने वाली विधियाँ के तहत आता है। अनुच्छेद चौदह के तहत विधि के समक्ष समानता आता है। संविधान में अनुच्छेद पंद्रह के तहत आता है धर्म, जाति, लिंग पर भेद का प्रतिरोध। अनुच्छेद सोलह के तहत लोक नियोजन में अवसर की समानता। अनुच्छेद सत्रह के तहत होता है अस्पृश्यता का अंत। अनुच्छेद अठारह के तहत आता है उपाधियों का अंत। अनुच्छेद उन्नीस के तहत वाक की स्वतंत्रता होती है। अनुच्छेद बीस के तहत अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण होता है। अनुच्छेद इक्कीस के तहत प्राण और दैहिक स्वतंत्रता। अनुच्छेद इक्कीस का के तहत आता है छह से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार। अनुच्छेद बाईस के तहत कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण। अनुच्छेद तेईस के तहत मानव के दुर्व्यवहार और बालाश्रम। अनुच्छेद चौबीस के तहत आता है इसमें कारखानों में बालक का नियोजन का प्रतिशत। अनुच्छेद पच्चीस के तहत आता है धर्म का आचरण और प्रचार की स्वतंत्रता।
अनुच्छेद 26 के तहत आता है धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 29 के तहत अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण। अनुच्छेद 30 के तहत आता है शिक्षा संस्था संस्थाओं और की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। अनुच्छेद 32 के तहत अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए उपचार। अनुच्छेद 36 के तहत आता है परिभाषा। अनुच्छेद 40 के तहत ग्राम पंचायतों का संगठन। संविधान के अनुच्छेद नंबर 48 में आता है कृषि और पशुपालन संगठन। अनुच्छेद 48 का के तहत आता है पर्यावरण, वन तथा वन्य जीवों की रक्षा। फिर संविधान में अनुच्छेद नंबर उनचास में पढ़ते हैं हम राष्ट्रीय स्मारक स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण। अनुच्छेद पचास के तहत कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण। अनुच्छेद इक्यावन के तहत अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा। अनुच्छेद इक्यावन का के तहत होता है मूल कर्तव्य। फिर अनुच्छेद नंबर बावन के तहत आता है भारत का राष्ट्रपति के बारे में पढ़ते हैं इसमें। अनुच्छेद 53 के अंतर्गत आता है संघ की कार्यपालिका शक्ति। अनुच्छेद चौवन के तहत राष्ट्रपति का निर्वाचन। अनुच्छेद नंबर पचपन में आता है राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति। संविधान के अनुच्छेद नंबर छप्पन पे आता है राष्ट्रपति की पदावधि। अनुच्छेद नंबर संतावन में पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता। अनुच्छेद नंबर अंठावन के तहत आता है राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएँ। अनुच्छेद नंबर उनसठ में पढ़ते हैं राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें। अनुच्छेद नंबर साठ के तहत आता है राष्ट्रपति की शपथ। अनुच्छेद नंबर इकसठ के तहत आता है राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया। अनुच्छेद नंबर बासठ के तहत आता है राष्ट्रपति पद पर व्यक्ति को भरने के लिए निर्वाचन का समय और रीतियाँ। अनुच्छेद नंबर तिरसठ के अंतर्गत भारत का उपराष्ट्रपति आता है। अनुच्छेद नंबर चौसठ के तहत आता है उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना। अनुच्छेद नंबर पैंसठ के तहत आता है राष्ट्रपति के पद की रिक्ति पर उपराष्ट्रपति के कार्य। अनुच्छेद नंबर छियासठ के तहत आता है उपराष्ट्रपति का निर्वाचन। अनुच्छेद नंबर सड़सठ के अंतर्गत आता है उपराष्ट्रपति की पदावधि। अनुच्छेद नंबर अड़सठ के अंतर्गत पढ़ना पड़ता है हमको उपराष्ट्रपति के पद की रिक्त पद भरने की निर्वाचन। अनुच्छेद नंबर उनहत्तर में आता उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ। अनुच्छेद नंबर सत्तर के अंतर्गत आता है अन्य आकस्मिकता में राष्ट्रपति के कार्य कर्तव्यों का निर्वहन। अनुच्छेद नंबर इकहत्तर के तहत जानते हैं हम राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित विषय।
अनुच्छेद नंबर बहत्तर में पढ़ते हैं क्षमादान की शक्ति। अनुच्छेद नंबर तिहत्तर में संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। संविधान के नम, अनुच्छेद नंबर चौहत्तर में आता है राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद। अनुच्छेद नंबर पचहत्तर में आता है मंत्रियों के बारे में उपबंध। अनुच्छेद नंबर छिहत्तर में आता भारत का महान्यायवादी। अनुच्छेद नंबर सतहत्तर में आता भारत सरकार के कार्य का संचालन। अनुच्छेद नंबर अठहत्तर में आता राष्ट्रपति को जानकारी देने के प्रधानमंत्री के कर्तव्य। अनुच्छेद 19 के तहत संसद का गठन होता है। अनुच्छेद 80 के तहत राज्यसभा की संरचना। अनुच्छेद इक्यासी के तहत होता है लोकसभा की संरचना। अनुच्छेद तिरासी के तहत होता है संसद के सदनों की अवधि। अनुच्छेद चौरासी के तहत होता है संसद के सदस्यों के लिए अर्हता। अनुच्छेद नंबर पचासी के अंतर्गत पढ़ते हैं हम संसद का सत्र, सत्रावसान और विघटन। अनुच्छेद सतासी के तहत होता है राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण। अनुच्छेद अठासी के तहत होता है सदनों के बारे में मंत्रियों और महान्यायवादी अधिकार। अनुच्छेद नवासी के तहत होता है राज्यसभा का सभापति और उपसभापति। नेक्स्ट है अनुच्छेद नब्बे के तहत जानते हैं हम उपसभापति का पद रिक्त होना पर या पद हटाया जाना। अनुच्छेद इक्यानवे के तहत होता है सभापति के कर्तव्यों का पालन और शक्ति। अनुच्छेद बानवे के तहत होता है सभापति या उपसभापति को पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन हो, तब उसका पीठासीन न होना। अनुच्छेद तिरानवे के तहत लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। अनुच्छेद चौरानवे के तहत होता है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना। अनुच्छेद पंचानवे के तहत अध्यक्ष में कर्तव्य एवं शक्तियाँ। अनुच्छेद छियानवे के तहत होता है राष्ट्रपति उपाध्यक्ष को पद से हटाने का संकल्प हो, तब उसका पीठासीन न होना। अनुच्छेद संतानवे के तहत सभापति, उपसभापति तथा अध्यक्ष, उपाध्यक्ष के वेतन और भत्ते। संविधान में अनुच्छेद नंबर अंठानवे तहत आता है संसद का सचिवालय। अनुच्छेद नंबर निन्यानवे में आता है अनु सदस्य द्वारा पद, शपथ या प्रतिज्ञान। अनुच्छेद हंड्रेड सौ में अनुच्छेद में होता है संसाधनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों के कार्य करने की शक्ति एवं गुणपूर्ण। अनुच्छेद नंबर 108 के अंतर्गत आता है कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक। फिर अनुच्छेद नंबर 109 के अंतर्गत पढ़ते हैं धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया। अनुच्छेद नंबर 110 के अंतर्गत पढ़ते हैं धन विधेयक की परिभाषा। अनुच्छेद नंबर 111 के अंतर्गत पढ़ते हैं विधेयकों पर अनुमति। अनुच्छेद नंबर 112 में पढ़ते हैं वार्षिक वित्तीय विवरण।
संविधान के अनुच्छेद नंबर 118 के अंतर्गत पढ़ते हैं हम प्रक्रिया के नियम। अनुच्छेद नंबर 120 के अंतर्गत संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा। अनुच्छेद नंबर 123 के अंतर्गत संसद विश्रांति काल में राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति। अनुच्छेद 124 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन। अनुच्छेद 125 के अंतर्गत पढ़ते हैं न्यायाधीशों का वेतन। अनुच्छेद 126 के अंतर्गत कार्य मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति। अनुच्छेद 127 के अंतर्गत तथार्थ न्यायमूर्तियों की नियुक्ति। अनुच्छेद नंबर 128 के अंतर्गत पढ़ते हैं सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति के बारे में। अनुच्छेद एक सौ उनतीस के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना। अनुच्छेद 130 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय का स्थान। अनुच्छेद 131 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय की आरंभिक आधिकारिकता। अनुच्छेद एक के अंतर्गत निर्णय एवं आदेशों का पुनर् पुनर्वलोकन। फिर पढ़ते हैं अनुच्छेद नंबर 143 में उच्चतम न्यायालय में परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति। अनुच्छेद 144 के अंतर्गत सिविल एवं न्यायिक पदाधिकारियों द्वारा उच्चतम न्यायालय की सहायता। संविधान के अनुच्छेद 148 के अंतर्गत पढ़ते हैं भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षण। अनु, अनुच्छेद नंबर एक सौ उनचास के अंतर्गत आता नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य शक्तियाँ। संविधान के अनुच्छेद 150 के अंतर्गत संघ के राज्यों के लेखन का प्रारूप। अनुच्छेद एक सौ तिरपन के तहत राज्यों के राज्यपाल। अनुच्छेद एक सौ चौवन के तहत राज्य की कार्यपालिका शक्ति। अनुच्छेद 155 के अंतर्गत आता राज्यपाल की नियुक्ति। अनुच्छेद एक सौ छप्पन के अंतर्गत राज्यपाल की पदावधि। अनुच्छेद एक सौ सत्तावन के तहत राज्यपाल नियुक्ति होने के अर्हताएँ। अनुच्छेद एक सौ अंठावन के तहत राज्यपाल के पद के लिए शर्तें। अनुच्छेद एक सौ उनसठ के तहत राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। संविधान के एक अनुच्छेद एक के अंतर्गत पढ़ते हैं राज्यपाल की को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद। संविधान के अनुच्छेद एक के तहत मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंतर्गत राज्य का महाधिवक्ता। अनुच्छेद एक सौ छियासठ के अंतर्गत राज्य सरकार का संचालन। नेक्स्ट है, संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत राज्यपाल को जानकारी देने के संबंध में मुख्य मुख्यमंत्री के कर्तव्य। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के अंतर्गत राज्य के विधानमंडल का गठन। अनुच्छेद 170 के तहत विधानसभाओं की संरचना। संविधान के अनुच्छेद 171 के तहत विधान परिषद की संरचना।
संविधान अनुच्छेद एक सौ बहत्तर के तहत राज्यों के विधानमंडल की अवधि, अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर के तहत राज्यपाल का विशेष अभिभाषण, अनुच्छेद 170 के अंतर्गत सदनों के बारे में मंत्रियों और महाधिवक्ता के अधिकार, संविधान में अनुच्छेद 178 के अंतर्गत आता है विधानसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। अनुच्छेद एक के तहत आता है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना या पद से हटाया जाना। अनुच्छेद 180 के अंतर्गत आता है अध्यक्ष के पदों के कार्य व शक्ति। अनुच्छेद एक सौ इक्यासी के तहत आता है अध्यक्ष, उपाध्यक्ष को पद से हटाने का कोई संकल्प पारित होने पर उसका पीठासीन न होना। फिर आता अनुच्छेद एक सौ बयासी के अंतर्गत विधान परिषद का सभापति और उपसभापति के बारे में जानना। अनुच्छेद एक सौ तिरासी के अंतर्गत पढ़ते हैं सभापति और उपसभापति का पद रिक्त होना, पद त्याग या पद से हटाया जाना। अनुच्छेद एक सौ चौरासी के तहत आता है सभापति के पद के कर्तव्यों का पालन व शक्ति। अनुच्छेद एक सौ पचासी के अंतर्गत आता है सभापति, उपसभापति को पद से हटाए जाने का संकल्प विचाराधीन होने का पर उसका पीठासीन न होना। नेक्स्ट है अनुच्छेद एक सौ छियासी के तहत पढ़ते हैं हम अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सभापति और उपसभापति के वेतन और भत्ते के बारे में। संविधान के अनुच्छेद नंबर एक सौ सतासी के अंतर्गत आता है भारत के विधानमंडल व सचिवालय। अनुच्छेद एक सौ अठासी के तहत आता है सदस्यों द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। अनुच्छेद एक सौ नवासी के तहत आता है सदनों में मतदान रिक्तियाँ होते हुए भी साधनों का कार्य करने की शक्ति और गणमूर्ति। संविधान में अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे के तहत आता धन विदेश की परिभाषा। अनुच्छेद 200 के अंतर्गत आता है विधायकों पर अनुमति। अनुच्छेद 202 के तहत पढ़ते हैं हम वार्षिक वित्तीय विवरण। अनुच्छेद दो सौ तिहत्तर के अंतर्गत आता है विधानमंडल में अध्यादेश सत्यापित करने के राज्यपाल की शक्ति। संविधान के अनुच्छेद नंबर 214 के तहत पढ़ते हैं राज्यों के लिए उच्च न्यायालय। अनुच्छेद 215 के तहत पढ़ते हैं उच्च न्यायालयों का अभिलेख न्यायपालय न्यायालय होना। अनुच्छेद 216 के तहत पढ़ते हैं उच्च न्यायालय का गठन। अनुच्छेद 217 के अंतर्गत पढ़ते हैं उच्च न्यायालय न्यायाधीश के नियुक्ति पद्धति शर्तें। अनुच्छेद नंबर 221 के अंतर्गत आता है न्यायाधीशों का वेतन। अनुच्छेद नंबर 222 के अंतर्गत आता है एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में न्यायाधीशों का अंतरण। अनुच्छेद नंबर 233 के अंतर्गत आता है कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति। अनुच्छेद नंबर 224 के तहत आता है अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति।
अगला है, संविधान के अनुच्छेद 226 के तहत पढ़ते हैं, कुछ रिट निकालने के लिए उच्च न्यायालय की शक्ति। अनुच्छेद 231 के अंतर्गत दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना। अनुच्छेद 233 के तहत जिला न्यायाधीश की नियुक्ति होती है। अनुच्छेद नंबर 241 के तहत संघ राज्य क्षेत्र के लिए उच्च न्यायालय। संविधान के 200 अनुच्छेद 243 तहत पढ़ते हैं हम पंचायत, नगर पालिकाएँ एवं सहकारी समितियों के बारे में। संविधान के अनुच्छेद 244 के अंतर्गत अनुसूचित क्षेत्रों व जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन। संविधान के अनुच्छेद 248 के तहत अवशिष्ट विधायी शक्तियाँ। संविधान दो सौ बावन के तहत दो या अधिक राज्य के लिए सहमति से विधि बनाने की संसद की शक्ति। संविधान 200 अनुच्छेद 214 के तहत आता है संसद द्वारा बनाई गई विधियों और राज्यों के विधानमंडल द्वारा बनाए गए विधियों में असंगति। संविधान के अनुच्छेद दो सौ छप्पन के तहत राज्यों और संघ की बाध्यता। संविधान के अनुच्छेद दो सौ सत्तावन के तहत आता है कुछ दशाओं में राज्यों का संघ का नियंत्रण। अनुच्छेद नंबर दो सौ बासठ के अंतर्गत आता है अंतरराज्य नदियों या नदी दोनों के जल संबंधी विवादों का न्याय निर्णय। संविधान के अनुच्छेद दो के तहत आता है अंतर्राज्यीय विकास परिषद का गठन। अनुच्छेद नंबर दो सौ छियासठ के अंतर्गत आता है संचित निधि। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अंतर्गत आता है आकस्मिकता निधि। संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर के तहत आता है संघ द्वारा उद्ग्रहित और संग्रहित किंतु राज्यों को सौंपे जाने वाले कर के बारे में। अनुच्छेद 270 के अंतर्गत आता है संघ द्वारा इकट्ठे किए गए संघ और राज्यों के बीच वितरित किए जाने वाले कर के बारे में। अनुच्छेद 280 के तहत आता है वित्त आयोग। संविधान के अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के तहत आता है वित्त आयोग की सिफारिशें। अनुच्छेद दो सौ बानवे के तहत आता है भारत सरकार द्वारा उधार लेना। अनुच्छेद दो सौ तिरानवे के अंतर्गत आता, आता है राज्य द्वारा उधार लेना। अनुच्छेद 300 का के तहत आता है संपत्ति का अधिकार। अनुच्छेद 301 के तहत आता है व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता के बारे में। अनुच्छेद 309 के तहत राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की भर्ती और सेवा की शर्तों के बारे में। अनुच्छेद 310 के तहत आता है संघ या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की पदावधि के बारे में। अनुच्छेद नंबर 313 के अंतर्गत पढ़ते हैं संक्रमणकालीन उपबंध के बारे में। संविधान के अनुच्छेद नंबर 315 के तहत पढ़ते हैं संघ राज्य के लिए लोक सेवा आयोग के बारे में।
अनुच्छेद नंबर 316 के अंतर्गत आता है सदस्यों की नियुक्ति एवं पदावधि। अनुच्छेद नंबर 317 के अंतर्गत आता है लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को हटाना या निलंबित किया जाना। अनुच्छेद 320 के तहत आता है लोक सेवा आयोग के कृत्य के बारे में। अनुच्छेद 323 के तहत का के तहत प्रशासनिक अधिकरण आता है। फिर आता है संविधान में अनुच्छेद 323 खा के अंतर्गत आता है अन्य विषयों के लिए अधिकरण। अनुच्छेद 324 के तहत निर्वाचनों के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण का निर्वाचन आयोग में निहित होना। अनुच्छेद तीन सौ उनतीस के तहत आता है निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालय के हस्तक्षेप का वर्णन के बारे में। अनुच्छेद 330 के तहत आता है लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण। अनुच्छेद 331 के तहत लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व। अनुच्छेद 332 के तहत आता है राज्य के विधानसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण। अनुच्छेद 333 के तहत आता है राज्य की विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व। अनुच्छेद 343 के तहत संघ की परिभाषा आती है। अनुच्छेद 344 तहत राजभाषा के संबंध में आयोग और संसद की समिति। अनुच्छेद 350 का के तहत आता है प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएँ। संविधान के अनुच्छेद नंबर तीन सौ इक्यावन के तहत पढ़ते हैं हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत पढ़ते हैं आपात के उद्घोषणा का प्रभाव के बारे में। संविधान के अनुच्छेद नंबर तीन सौ छप्पन के तहत राज्य में संवैधानिक तंत्र के विफल हो, हो जाने की दशा में उपबंध के बारे में। अनुच्छेद नंबर 360 के तहत पढ़ते हैं वित्तीय आपात के बारे में उपबंध। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान का संशोधन करने की संसद की शक्ति और उसकी प्रक्रिया के बारे में। अनुच्छेद 377 के तहत भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के बारे में उपबंध के बारे में। अनुच्छेद नंबर 378 के तहत पढ़ते हैं लोक सेवा आयोग के बारे में।